Hello everyone, welcome back to my channel Riddhiofficialzone. दोस्तों, हम लोग Growing Up As a learner का unit wise important question मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही थी। तो आज हम लोग को Unit 5 हम लोग यहाँ पे देखेंगे। इससे पहले कि जितने भी यूनिट है वो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। आपके एग्जाम में सबसे आपको इंपॉर्टेंट पता चल जाएगा कि कौन सी यूनिट में सबसे ज़्यादा प्रश्न आते हैं और कौन सी यूनिट आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और खासकर जब आप ये वीडियो एंड टाइम पर देख रहे हैं, 1 वीक या 1 मंथ पहले भी, तो भी जो यूनिट वाइज में इंपॉर्टेंट टॉपिक और क्वेश्चन जो यहाँ पे आपके साथ शो कर रही हूँ उस तरीके से भी आप लोग कंप्लीट कर लेंगे तो आपके एग्जाम में 80 और 90 प्लस आना बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले Unit 5 का देख लेते हैं। कंटेम्प्रेरी इंडिया का भी मैंने किया है, अदर सब्जेक्ट का, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, नहीं तो आप लोग playlist में जाके देख सकते हैं। बाकी आप लोग मुझे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिससे डेली इवनिंग में सिक्स ओ क्लॉक यहाँ पे वीडियो अपलोड होती है, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो आज हमारा टॉपिक है यहाँ पे Unit 5, जिसमें आप लोगों का सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है वो है पर्सनैलिटी, जिसके अंदर आप लोगों को बोला है कि उसके कॉन्सेप्ट, उसके डायमेंशन और कुछ थ्योरीज हैं जो कि आपको ट्रेट, साइको एनालिस्टिक और टाइप्स आते हैं, और उसके बाद मेजरमेंट ऑफ पर्सनैलिटी जिसमें प्रोजेक्टिव टेक्निक आती है। चलिए देख लेते हैं कि इसमें किस तरीके से क्वेश्चन आप लोगों के पूछे जाते हैं। पहला है what do you mean by personality, described it nature and characteristics, यानी कि जब आप ये पर्सनैलिटी का टॉपिक करेंगे तो उसके नेचर और करेक्टरिस्टिक्स आपको करने हैं। ये लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा गया प्रश्न है और इसमें पूछा गया है कि व्यक्तित्व से आप क्या समझते हैं, व्यक्तित्व की प्रकृति और विशेषताओं की वर्णन आपको यहाँ पे करने हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट आपको क्वेश्चन नंबर 2 बोला गया उसमें ये आया था, जो कि भी लॉन्ग क्वेश्चन का ही था, यानी कि पर्सनैलिटी में आप लोग को एक लॉन्ग क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। और इसमें आपको बोला था कि what is the concept of personality, यानी कि व्यक्तित्व का क्या प्रत्यय है, और उसकी दो पर्सनैलिटी थ्योरी आपको डिटेल में दे दी थी। क्योंकि ये लॉन्ग क्वेश्चन है तो ऑब्वियस ही बात है, आप पर्सनैलिटी ऑफ कॉन्सेप्ट सिर्फ एक ही पेज आगे फ्रंट में लिख सकते हैं, बाकी उसकी दो जो आपकी पर्सनैलिटी है उसमें आपको पूरा लॉन्ग क्वेश्चन यहाँ पे कवर अप करने हैं। बाकी किसी भी स्टूडेंट को यहाँ पे Bed 1st Year के नोट्स चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट का नंबर यानी व्हाट्सअप है, तो आप लोगों के स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहा है आप उस पर टेक्स्ट करके चार्जेस पूछ सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल पेड है, आप लोग को मैं पहले ही बता रही हूँ, पेड नोट्स आपको अवेलेबल हो जाएंगे। बाकी इसकी पीडीएफ आप लोगों को मेरे वेबसाइट, जो कि आप लोगों को लिंक यहाँ पे दिख रहा होगा W W W dot Riddhi official dot in, वहाँ पे आप जाइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए। और अगर अभी अब तक आपको नहीं मिल पाएगा तो आपको जो वीडियो अभी देख रहे हैं तो 2 दिन में वो वीडियो अपलोड हो जाएगी, वहाँ पे तब आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। अदरवाइज आप लोग ये बाद में कभी देख रहे हैं तो आप लोग को वेबसाइट पे मिल जाएगा, आप लोग जाके डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। What is the concept of personality आप लोग को पूछा था थ्योरी। नेक्स्ट आता है आपका मीनिंग ऑफ पर्सनैलिटी ट्रेट, ये वेरी शॉर्ट में आया हुआ है, फिर भी मैंने आपको बता दिया क्योंकि आप लोगों को कम से कम इसमें जितने भी सबके यूनिट वाइज में बेसिकली जिस जिसके आपके मीनिंग और डेफिनेशन बनते हैं उसको आपको करके जाना ही चाहिए, क्योंकि आपके वेरी शॉर्ट के आंसर वहीं से निकलेंगे।
तो ये तीन ही क्वेश्चन है। पर्सनैलिटी में इससे ज़्यादा कुछ नहीं आने वाला है और इससे ज़्यादा पूछते भी नहीं है। आप लोगों को कुछ नहीं करना इस पर्सनैलिटी वाले में। सबसे पहले आप इनकी मीनिंग डेफिनेशन करके और थ्योरीज ऑफ पर्सनैलिटी अच्छे से कर लेंगे तो आपका टॉपिक अच्छे से निकल जाएगा। अब रही शॉर्ट के, कभी कभी प्रोजेक्टिव टेक्निक आपको डायरेक्ट हेडिंग दे देगा और आप लोगों को बोल दिया जाएगा कि आपको इसे बताना है। तो प्रोजेक्टिव टेक्निक अगर आप करेंगे तो इतना ज़रूर बोलूँगी कि कम से कम इसे शॉर्ट के हिसाब से आप लोग इसे प्रिपेयर करके जाइएगा। नेक्स्ट यूनिट, यूनिट यार लास्ट यूनिट है हम लोगों की, जो कि है हमारे Unit 6 इंटेलिजेंस और क्रिएटिविटी। तो इंटेलिजेंस और क्रिएटिविटी ये दो ही हेडिंग है, बाकी बहुत कुछ था बट एग्जाम के लिए दो ही इंपॉर्टेंट है। पूरा मैंने आप लोग का टॉपिक नहीं लिखा है यहाँ पे। तो पहला क्वेश्चन जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, इसमें ये पूछा गया था कि what do you mean by creativity, what role a teacher can play for fostering creativity in student, जो कि एक लॉन्ग क्वेश्चन में है। और ये आपका 16 नंबर के अकॉर्डिंग पूछा गया था कि रचनात्मक से आप क्या समझते हैं, छात्रों में रचनात्मक को बढ़ावा देने के लिए शिक्षा की भूमिका निभा सकते हैं, ये आपको यहाँ पे बताना है। लॉन्ग क्वेश्चन में क्रिएटिविटी का टॉपिक है, यानी कि आपको मैं नीचे क्वेश्चन जितना भी रिलेटेड दिखाऊंगी आप इन दोनों टॉपिक को लॉन्ग क्वेश्चन के लिए प्रिपरेशन कर लेना। बस मैं आपको यहाँ पे हिंट दिखा रही हूँ कि किस तरीके से आपके इस टॉपिक से लॉन्ग और शॉर्ट के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Give a brief description of emotional intelligence, क्योंकि इसमें भावनात्मक बुद्धिमत्ता का संक्षिप्त विवरण, विवरण करना है। तो शॉर्ट क्वेश्चन में आया हुआ था how creativity is measured, explain in brief, और एक्सप्लेन इन ब्रीफ करना है तो आपको ये पूरा बताना है। एंड then next आपका आता है long question, describe the nature and characteristics of intelligence, write a detail note of its development. तो आपको इसमें बुद्धि की प्रकृति एवं विशेषताओं का वर्णन करना है और बुद्धि के विकास पर सविस्तार टिप्पणी भी लिखनी है। लॉन्ग क्वेश्चन में आया हुआ है, यानी कि 16 नंबर का है। तो आप लोग क्या कर सकते हैं कि 8 नंबर के अकॉर्डिंग आप लोग उसके इंटेलिजेंस क्या होते हैं, उसके नेचर और करेक्टरिस्टिक्स को डिस्क्राइब कर दीजिए और उसके बाद आप लोगों के उसके डेवलपमेंट क्या एक्सप्लेन कर दीजिए। बाई चांस अगर आप में से काफ़ी स्टूडेंट को डेवलपमेंट उसका डिटेल में नहीं पता है तो अगर आप लोगों से यही बोलूँगी कम से कम अगर आप लोग 4 से 5 पेज भी भरते हैं तो आप 3 पेज में ये कर सकते हैं कि आप इंटेलिजेंस का नेचर करेक्टरिस्टिक्स को फिल कर सकते हो, लास्ट के 2 पेज आप लोग उसके डेवलपमेंट पे। बट कोशिश कीजिए जो भी आप लोगों को क्वेश्चन में पूछा जाता है वो आप लोग हाईलाइट कीजिए, यानी कि अगर आप यहाँ पे बता रहे हैं तो सबसे पहले आप लोगों को ये लिखना ही चाहिए कि हाँ आप सबसे पहले इंटेलिजेंस का यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहे हैं, राइट। और उसके बाद आप लोग यहाँ पे मीनिंग बताने के बाद इस तरीके से लिख सकते हैं कि इंटेलिजेंट की मीनिंग लिख रहे हैं, हाईलाइट कर दिया आपने, यहाँ पे आप मीनिंग लिखिए। एंड then next topic पे आप बता दीजिए कि अब आप नेचर लिख रहे हैं। कोशिश कीजिए जब आप नेचर भी बता रहे हैं तो जैसे आपने यहाँ पे बीच में यहाँ पे लिख दिया कि आप उसकी प्रकृति बता रहे हैं तो उसके भी कितने पॉइंट हैं, पहले उनके पॉइंट को एक्सप्लेन करना सीखिए, जिससे कि आप लोग डायग्राम दिखाएंगे तो आपका लॉन्ग आंसर तो ईजिली होगा ही होगा। और एग्जामिनर को जो आपको देखना है कि क्या आपको उसके नेचर और करेक्टरिस्टिक्स पता है, ज़रूरी नहीं है कि हर एक नेचर और करेक्टरिस्टिक्स यानी कि हर एक विशेषता और प्रकृति जो आपके पॉइंट में है उसको एक्सप्लेन भी करना होगा। आप इस तरीके से डायग्राम में देकर टॉपिक को ख़त्म भी कर सकते हैं कि अगर आपने जितने भी पॉइंट में याद करा हो या नेचर के जितने भी हिस्से आपको पता है तो आप इस तरीके से डायग्राम में शो कर दीजिए और एक पेज आपका इसमें आराम से नेचर को कंप्लीट कर सकते हैं। क्योंकि अगर नॉर्मली आप लिखेंगे तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि आपने प्रकृति लिखना शुरू कर दिया एंड then आप क्या कर सकते हैं, काफ़ी स्टूडेंट ऐसे करते भी हैं, हेडिंग डालने के बाद और उसके बाद वो लोग करते हैं यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड। दोस्तों फर्स्ट सेकंड थर्ड लिखने से अच्छा है कि आप इस तरीके से डायग्राम को जब दिखाएंगे तो आपका आंसर भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव होगा और आप लोग के एग्जामिनर नंबर भी देंगे, क्योंकि आपके हाईलाइट करने का होता ही तरीका और एग्जामिनर आपके आंसर को बहुत अच्छे से चेक करके नंबर ज़्यादा दे देते हैं। तो कोशिश कीजिए करिए कि आप लोग जितने भी आंसर लिखते हैं उसे अच्छे से यहाँ पे शो किया कीजिए। नेक्स्ट आता है fifth, what is meant by intelligent quotient, how can it be measured. तो यानी बुद्धि लब्धि से आपका क्या तात्पर्य है, इसकी गणना कैसे की जा सकती है, ये भी आपका क्वेश्चन आया हुआ है। नेक्स्ट आपका वेरी शॉर्ट में पूछा गया हुआ प्रश्न है, ये आपके लॉन्ग और शॉर्ट के हिसाब से ऑब्वियसली बात है, आप इंटेलिजेंट क्वोटेंट का जब भी क्वेश्चन करेंगे लॉन्ग करेंगे, बाई चांस उसका शॉर्ट में मेजर भी आ जाएगा तो आप इस क्वेश्चन को आराम से कर सकते हैं। काफ़ी स्टूडेंट के काफ़ी डाउट रहते हैं कि लॉन्ग क्वेश्चन शॉर्ट में है, ये तो बहुत ईजी पॉइंट है दोस्तों। अगर लॉन्ग क्वेश्चन का कोई भी टॉपिक शॉर्ट में आता है तो आप लोगों को जो ज़्यादा पढ़ के जाते हैं उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ आप शॉर्ट में लिख सकते हैं। नेक्स्ट सिक्स में आपका वेरी शॉर्ट का पूछा गया था, हिंट के हिसाब से बता रही हूँ, सारे वेरी शॉर्ट में आपके साथ शो नहीं कर रही हूँ। अगर आप में से काफ़ी स्टूडेंट को चाहिए कि वेरी शॉर्ट के प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन विद आंसर एक्सप्लेन करूँ तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। मैं कोशिश करूँगी एग्जाम से पहले आप लोग के लिए वो वीडियो ले के आ जाऊँ, बट उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और वीडियो को लाइक भी करनी है। आपसे पूछा गया था कि इंटेलिजेंस के कितने प्रकार होते हैं, तो वेरी शॉर्ट है आपके हिसाब से अगर दो पर्सनैलिटी हो, इंटेलिजेंस होते हैं तो आप दो लिख दीजिए, तीन होते हैं तीन, इससे ज़्यादा एक्सप्लेनेशन करने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी स्टूडेंट ऐसे होते हैं वो बता भी देते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप बताना चाहें अगर आपको पता है कि इंटेलिजेंट के एक्यूरेट कितने टाइप्स हैं, उनके नाम भी आपको याद है तो और अच्छी बात है, आप वहाँ पे नाम लिख सकते हैं। नेक्स्ट आपका वेरी शॉर्ट में पूछा गया था व्हाट इज एब्स्ट्रैक्ट इंटेलिजेंस, अमूर्त बुद्धि क्या है, डेफिनेशन है, आप लोगों को मैंने पहले ही बोला मीनिंग और डेफिनेशन जिसकी बन सकती है हर यूनिट में, उसको आप नॉर्मली करके ही जाइए, कम से कम वेरी शॉर्ट आप लोगों का ईजिली निकल जाएगा। एट्थ आता है define the term intelligent, give a brief account of any two theories of intelligence. यानी कि इंटेलिजेंस का टॉपिक आ गया, आप लोग जब भी टॉपिक करेंगे आप और उसकी दो थ्योरी, ये तो इंपॉर्टेंट ही है कि बुद्धि शब्द को आपको परिभाषित करना है, उससे संबंधित कोई भी दो सिद्धांत को आपको सिद्धांत को ब्रीफली वहाँ पे एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट आता है आप लोगों का टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट। इसी तरीके से जो आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिख रहा है और टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट, ये नाइन्थ क्वेश्चन जो है बुद्धि प्रशिक्षण के प्रकार, ये शॉर्ट में भी और वेरी शॉर्ट में इसी तरीके से दिखेगा। अंतर बस इतना है कि जब शॉर्ट में आएगा तो उसके टाइप्स जितने भी होते हैं उसमें आपको उसके टाइप्स बताने के साथ उसे एक्सप्लेन करना है, बट वेरी शॉर्ट में आपको सिर्फ इंटेलिजेंट टेस्ट कितने प्रकार के होते हैं वही बताना है, क्योंकि ये दो नंबर के होते हैं और दो नंबर में ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की नीड नहीं है। आप लोगों का मेन फोकस एग्जाम में यही होना चाहिए कि ये फिफ्टीन बहुत, इसमें भी बहुत ज़्यादा बोल दिया। लास्ट अगर पंद्रह मिनट ज़्यादा लगाते हैं, नहीं तो सही बताऊँ तो इसमें फिफ्टीन तो बिल्कुल ही नहीं। आप मुश्किल से पाँच से सात मिनट वेरी शॉर्ट को दे दीजिए, अदरवाइज टाइम को छोड़कर आप लोग शॉर्ट और वेरी लॉन्ग क्वेश्चन को पूरा कंप्लीट कर दीजिए। वेरी शॉर्ट अगर पाँच से सात मिनट में आप लोग के हो जाते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप स्किप आउट कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा फोकस आप लोगों का शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन में होना चाहिए, ये आपके हाई स्कोर कर सकते हैं एग्जाम के लिए, राइट। तो ये आपके बेसिकली यूनिट यहाँ पे ख़त्म होती है। नेक्स्ट आप लोगों के नेक्स्ट सब्जेक्ट पे लेकर आऊँगी, तो आप लोगों को याद रखना कंटेम्प्रेरी इंडिया का नीचे आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, उसको भी देखिएगा, आपके एग्जाम में आएगा। और सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि आपके इंपॉर्टेंट जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं, मैंने पेडागॉजी सहित ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया, बस देखिएगा ज़रूर। और असाइनमेंट की फाइल की यहाँ पे playlist रेडी हो गई है, सबका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों, तो एक बार चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। और सारी वीडियो को आप लोग प्यार दीजिएगा जैसे कि आप लोग इस वीडियो को देते हैं, और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और कोई भी कन्फ्यूजन आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए, मैं आप लोगों के सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन करने की कोशिश करूँगी। तो ये थी आज की छोटी सी वीडियो और आप लोग के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। I hope आप लोगों के लिए बेनिफिशियल रहे। तो नेक्स्ट वीडियो पे आप लोगों से मैं जल्द से जल्द मिलूंगी, और वेबसाइट पे जाके आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज की वीडियो बस इतनी ही है। Thank you for watching.